जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 7 जून और 8 जून 2022 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होने वाले हैं, योग क्या बनेंगे और इन सभी का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में, किस क्षेत्र में कौन सा ग्रह सबसे अधिक लाभदायक रहेगा, शिक्षा कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, जो आ, करियर से जुड़े हैं, व्यापार करते हैं, दुकानदारी करते हैं, उनके लिए आज का दिन कैसा रहेगा, सब कुछ जानेंगे विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो सबसे पहले हम इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जानेंगे। 7 जून का दिन, ये मंगलवार का दिन है, जिसको ज्येष्ठ मास का मंगलवार कहा जाता है। यानी जो ज्येष्ठ मास के मंगलवार होते हैं वो बड़ा मंगलवार कहे जाते हैं, जो बहुत ही शुभ दिन माना जाता है। और शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है, जो सुबह सात बजकर चौवन मिनट तक है। इस दिन पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा और ये नक्षत्र जो है शुभ कार्यों के लिए ठीक माना जाता है। वज्र नाम का योग बना हुआ है। वज्र नाम का योग शुरू के जो समय होता है उसके लिए नहीं उतना अच्छा होता, लेकिन बाद में ये शुभ शुभ कार्यों के लिए अच्छे माना जाता है। और ये जो वज्र नाम का योग है ये शाम तक है, उसके बाद सिद्धि नाम का योग शुरू हो जाएगा। चंद्रमा सिंह राशि में है, सूर्य वृषभ राशि रोहिणी नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन रवि योग भी बनेगा, अटल योग भी बना हुआ है और अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। अब 8 जून का दिन, तो ये बुधवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि सुबह आठ बजकर तीस मिनट तक, उसके बाद नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है, जो कि शुभ कार्यों के लिए श्रेष्ठ माना जाता है, बहुत उत्तम माना जाता है। और सिद्धि योग है, सिद्धि योग सभी कार्यों के लिए संपूर्ण अवधि के लिए बहुत ही उत्तम है, अच्छे मुहूर्त में है। सर्वार्थ सिद्धि योग ये है, सर्वार्थ सिद्धि योग और साथ में रवि योग भी है। और चंद्रमा यहाँ सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में आ जाएंगे सुबह दस बजे और सूर्य वृषभ राशि रोहिणी नक्षत्र में है दोपहर बारह बजे तक। उसके बाद मृगशिरा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे, यानी कि जो रोहिणी नक्षत्र की जो अब तक रिजल्ट मिल रहे थे उन सभी रिजल्टों में अब आपको बदलाव होगा। इस दिन अभिजीत मुहूर्त कुछ नहीं है। ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब इस दिन के आधार पर जानेंगे कि ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे रहने वाले हैं।
तो पहले 7 जून के बारे में बात कर लेते हैं कि 7 जून का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो एक तो इस दिन देखिए जो सिंह राशि के चंद्रमा है वो आपको जोश और आशा से भर देंगे और आप ऐसी चीजों से लबरेज होंगे जो व्यक्ति को जीवन में आगे लेकर जाती है और आपके अंदर नई भावनाएं भी होंगी, जिसके कारण नई चीजों की तरफ आप चल सकते हैं, नई चीजें हो सकती हैं। आज आपके जीवन में कुछ लोगों की उपस्थिति बहुत मायने रखेगी, जिनकी वजह से आपको शाम होते होते काफी कुछ ऐसा एहसास होगा कि हाँ, वो व्यक्ति आपके लिए वाकई में बहुत अहमियत रखते हैं। कोई भी अवसर अगर आज आपको मिलता है तो उस अवसर का सही इस्तेमाल करें, अपनी समझदारी दिखाएं और उचित तरीके से काम लें, क्योंकि इस दिन हो सकता है आपको सही समय पर लिया गया निर्णय बहुत अधिक लाभदायक हो। तो ऐसी कुछ स्थितियां अगर आपके सामने आती हैं तो उन पर आपको बड़ी समझदारी से काम करना होगा। धीरज और दृढ़ निश्चय बनाए रखना है, अपने लक्ष्य पर अटल रहना है। आपको वैसा जीवन मिलेगा जिसका आपको हक है, क्योंकि नक्षत्र अच्छे हैं, ग्रह अच्छे हैं, उनका प्रभाव भी अच्छा है, लेकिन जब तक आप कुछ कार्य नहीं करेंगे, आप नहीं आगे बढ़ेंगे, तब तक ग्रह भी कुछ नहीं कर सकते हैं आपके लिए। इसीलिए आपको वैसा जीवन मिलेगा जैसा आपका हक है और जो आप चाहते हैं। उसके लिए आप खुद थोड़ा आगे बढ़ने की कोशिश जरूर करें और फिर आप रिजल्ट देखें। आपकी सकारात्मक सोच होगी। ऑफिस में आपके साथियों पर आज आपका अच्छा प्रभाव पड़ेगा, जिससे आपको सफलता के दरवाजे खुलेंगे। तो अपनी तुरंत निर्णय लेने की क्षमता को जरूर जागृत रखें। आप अपनी सभी योग्यताओं को प्रयोग करें। आज आपके बॉस भी आपसे खुश होंगे आपके काम से, और आपके सहयोगी भी आपकी वजह से खुश रहेंगे, यानी अच्छी बॉन्डिंग आज देखने को मिल सकती है। रुपए पैसे को लेकर अगर आप कुछ प्रयास कर रहे थे, कहीं से आपको आ, किसी मोटे अमाउंट की ज़रूरत है और आप लेना चाहते थे, तो आज कुछ नए दोस्त आपके काम आ सकते हैं, जिन जहाँ से आपको पैसा मिल सकता है। और आपके पास नए विचार होंगे, नई योजनाएं होंगी जिन पर आप काम करना चाहेंगे, तो बिल्कुल करें। आर्थिक सफलता आपके खुद के निर्णय पर ही निर्भर करती है, तो जब तक आप खुद निर्णय नहीं लेंगे तब तक कोई और आपके लिए कुछ नहीं करेगा। साथ में दूसरों की दखल अंदाजी ज़्यादा बिल्कुल ना बर्दाश्त करें। अपने आप पर जितना कॉन्फिडेंस आपको है उतना और किसी को नहीं हो सकता है। इस दिन प्रेम संबंध के मामले में दिन जो है वो अच्छा बनता हुआ दिखाई दे रहा है और धन संपत्ति के मामले में भी पारिवारिक स्थितियां बहुत अच्छी हैं और जो वैवाहिक जीवन है वो भी काफी अच्छा रहेगा। इस दिन कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको आपको अवॉइड करना होगा, वरना वो आपका दिन भी बिगाड़ सकती हैं। कोई अगर आपके बारे में कुछ बोलता है तो अपने काम पर ध्यान दें, छोटी छोटी चीज़ों को अवॉइड ज़रूर करें। दूसरों को आज आप ज़रूर अपने काम से प्रभावित कर पाएंगे या अपने विचारों से आप प्रभावित कर पाएंगे, जो आपके अंदर नई सकारात्मक चीज़ें भरेंगी। तो कुल मिलाकर आज का दिन अच्छा है और ये बड़ा मंगलवार है, तो हनुमान जी की आराधना आज ज़रूर करें, उनकी आराधना आपके लिए उत्तम रहेगी। अब 8 जून की बात करते हैं। 8 जून के दिन योग बहुत उत्तम है, सर्वार्थ सिद्धि योग है और नक्षत्र भी बहुत उत्तम बने हुए हैं। साथ में सूर्य के नक्षत्र का परिवर्तन भी इस दिन हुआ है। तो इस दिन एक तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि ध्यान से आपको वाहन चलाना है। अगर आप वाहन चलाते हैं तो जो तेज मोड़ चौराहे हैं वहाँ पर आपको सावधानी पूर्वक निकालना है। बाकी आज का जो दिन है आपको अपने क्षेत्र में अपार सफलता मिलने वाला दिन कहा जा सकता है। अपनी क्षमताओं को निखार कर और उसे बेहतर बनने की कोशिश करें और ये कामयाबी आपको आगे ज़रूर लेकर जाएगी। घर, परिवार और प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन अच्छा है। शाम तक आप आज अपने प्रेम जीवन के लिए कुछ खास कर सकते हैं, या तो अपने घर वालों से आप कुछ बातें कर सकते हैं, प्रेम जीवन के बारे में बता सकते हैं, विवाह की बातें कर सकते हैं। तो ये स्थितियां आपके लिए अच्छी रहेंगी। अच्छा, काम की अधिकता आज ज़्यादा रह सकती है, जिसकी वजह से मन थोड़ा बेचैन रहे, तो काम पर ज़्यादा फोकस रहेगा। समय समय पर आराम ज़रूर करते रहें ताकि मानसिक टेंशन किसी तरह की ना हो और दिन बड़ा शांतिपूर्वक बीतेगा। बच्चों के साथ वक्त गुजारने का मौका भी आपको मिलेगा। शाम का समय काफ़ी उत्तम रहेगा आपके पारिवारिक जीवन के लिए। और आज कुछ ऐसी चीज़ें भी होंगी जो आपकी क्षमताओं को बढ़ाकर करियर में नए दरवाजे खोल सकती हैं, तो ऐसी चीज़ों के लिए भी तैयार रहें और वहाँ मौके पर चौका मारने के लिए भी आपको तैयार रहना होगा। कुछ चीज़ें होती हैं जब आप उनका डिसीजन तभी ले लेते हैं तो वो आपके लिए जीवन में बड़ी सफलतादायक बन जाती हैं, तो वैसा ही कुछ दिन आपके लिए होने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।